सो हेलो बच्चा लोग, welcome back again in EduGrown. I hope आप सब लोग अच्छे और सेफ होंगे। सो, यार आज अपन एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। तो यार Class 9th का, ठीक है, चैप्टर है gravitation. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि फ्यूचर में इलेवन ट्वेल्थ में बहुत ज़्यादा काम आने वाला ये चैप्टर है। सिर्फ इलेवन ट्वेल्थ में ही नहीं, आगे फर्दर आप हायर डिग्री हायर कोर्सेज जब पढ़ोगे तब इस चैप्टर का जो महत्व है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो यार आज अपन इस सेशन में जनरली क्या करेंगे, इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे कि यार इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने क्या क्या वाले हैं, आने वाले कुछ सेशंस में हम क्या क्या टॉपिक्स को कवर करेंगे, इस चैप्टर को किस तरीके से कवर करेंगे, हर एक चीज़ आज अपन इस वीडियो में देखेंगे। और साथ ही साथ कुछ छोटे मोटे स्टार्टिंग के टॉपिक्स को भी डिस्कस कर लेंगे ताकि आपका इंटरेस्ट बना रहे gravitation में, पढ़ने की इच्छा थोड़ा सा और इंक्रीज हो जाए। उसके बाद अपन नेक्स्ट लेक्चर से मेन टॉपिक्स पे आ जाएंगे, ठीक है। तो यार लेट नहीं करते हैं, चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। बट एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना अगर वीडियो पसंद आए तो। चलिए शुरू करते हैं। तो यार चैप्टर नंबर 10 है gravitation, हम स्टार्ट करेंगे, Class 9th का है, ठीक है। तो यार देखो, अगर आपको इस चैप्टर का क्विक रिवीजन नोट्स चाहिए या फिर आपको इस चैप्टर के एनसीईआरटी सॉल्यूशंस चाहिए, इस चैप्टर से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए जो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में काफ़ी बार आए हुए हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस चाहिए, ये सब हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। विजिट कीजिए W W W dot edugrown dot in, description में मैं आपको लिंक दे दूंगा। तो यार स्टार्ट करते हैं। तो देखो यार, सबसे पहले हम क्या-क्या इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स को पढ़ेंगे, जरा उसको एक बार नजर डालते हैं। तो यार इस चैप्टर का शुरुआत करेंगे इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन से, जो कि मैं अभी कुछ देर बाद आपको देने वाला हूं, डोंट वरी, है ना। आगे बढ़ते ही बढ़ते, आगे बढ़ने के साथ साथ हम Newton's universal law of gravitation पढ़ेंगे, जिसमें न्यूटन्स ने एक यूनिवर्सल लॉ बना के हमें दिया था, जो कि ग्रेविटी को, ग्रेविटेशनल फोर्स को, gravitation को बहुत अच्छे से डिफाइन करता है with the help of some mathematical formula, ठीक है। आगे हम बढ़ेंगे तो how did Newton guess the inverse square rule. अब ये कुछ फॉर्मूला अगर आप देखोगे तो इस फॉर्मूले में, अ, डिवाइड, डिवीजन डिनोमिनेटर में डी स्क्वायर आपको दिख रहा है, यानी डिस्टेंस का स्क्वायर। तो ऐसा कहाँ से न्यूटन को किसी ने फूंक दिया था क्या कान में? नहीं। तो ये कहाँ से न्यूटन ने डी स्क्वायर एक्चुअली लिया था, सिर्फ डी क्यों नहीं लिया? ये बहुत, अ, हाई लेवल का चीज़ है, इलेवन ट्वेल्थ में करेंगे। बट यार क्योंकि एज ए फाउंडेशन कोर्स मेरा मेन मकसद ही है यार कि आपको इस तरीके से तैयार करना, ताकि यार इलेवन ट्वेल्थ में आप जब जाओ, आप नीट आई आई टी की पढ़ाई स्टार्ट करो तो ऐसा ना लगे कि यार ये तो कुछ नया पढ़ रहा है। ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यार आगे चलते हैं। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, फिर रिलेशनशिप पढ़ेंगे Newton third law of motion और लॉ ऑफ gravitation, दोनों में क्या रिलेशन है, third law of motion Newton's के और न्यूटन का gravitation लॉ, इन दोनों लॉ को कंपेयर करते हुए एक अच्छा सा रिलेशन बनाएंगे जो कि हम देखेंगे। इसके बाद चलते हैं आगे, तो।
फ्री फॉलिंग के बारे में पढ़ेंगे। जब कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे की तरफ आता है, गिरता हो, जब कोई ऑब्जेक्ट फ्री फॉलिंग यानी फॉल होता रहता है लाइक that, ऊपर से नीचे की ओर इस तरीके से आ रहा है, इसको ही फ्री फॉलिंग कहते हैं। और फ्री फॉलिंग जो होता है वो ग्रेविटेशन के प्रेजेंट में होता है। हमारे अर्थ का एक खुद का ग्रेविटी है, है ना, तो ऊपर कोई भी ऑब्जेक्ट आप फेंकते हो तो वो वापस नीचे ही आता है बिकॉज ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना। तो या इस फ्री फॉलिंग के बारे में पढ़ेंगे, इसके कुछ फॉर्मूलाज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। कैसे हम जी की, स्मॉल जी की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, स्मॉल जी और कैपिटल जी में क्या अंतर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो देखेंगे। कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। आफ्टर डैट हम अलग-अलग केस में, ठीक है, हम इक्वेशन ऑफ मोशन को डिस्कस करेंगे। जो इक्वेशन आपने फर्स्ट चैप्टर में मोशन में पढ़ा था, ठीक है, first equation of motion that is v is equal to u plus a t, फिर सेकंड पढ़ा था आपने s is equal to u t minus half a t square, ठीक है। उसके बाद आपने पढ़ा था fourth equation that is v square minus, third equation v square minus u square is equal to two a s, ठीक है। तो यार ये सब चीज़ें, अ, को as a free falling case में हम पढ़ेंगे। हम उस टाइम पढ़ रहे थे जब बॉडी हॉरिजॉन्टल मूव कर रही थी, बट अगर कोई ऑब्जेक्ट फ्री फॉल हो रहा हो इन डैट केस में वो फॉर्मूला किस तरीके से बदल जाएगा उसको देखेंगे। देन इसके बाद मास और वेट में एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। जनरली अगर फर्स्ट टाइम आप ये वीडियो देख रहे हो, आपको नहीं पता है, तो आप लोग को अभी तक यही लगता होगा कि मास, हमारी बॉडी का मास कितना है, हमारी बॉडी का वेट कितना, आप लोग को लगता होगा दोनों एक ही चीज़ है, बट दोनों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, उसको समझने, समझेंगे इस चैप्टर में। आफ्टर डैट उसके बाद हम, आ, जो स्मॉल जी है उसको कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं वो देखेंगे, कुछ न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करेंगे। थ्रस्ट और प्रेशर में डिफरेंस क्या है, बहुत बड़ा डिफरेंस है यहाँ भी। बहुत लोग को लगता है थ्रस्ट भी एक तरीके का फोर्स है, प्रेशर भी दोनों सेम टाइप का फोर्सिंग है, तो ये सबको भी अपन अलग-अलग करके देखेंगे, या थ्रस्ट अलग है प्रेशर अलग है, दोनों में क्या डिफरेंस है, ये सब चीज़ें देखेंगे। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, बायोन्सी फोर्स के बारे में समझेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब कोई ऑब्जेक्ट पानी में, अ, एंटर करता है तो उस पर एक बायोन्सी फोर्स एक्ट होता है पानी के द्वारा उस ऑब्जेक्ट पे, ठीक है, तो उसको भी अपन इस चैप्टर में बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले। डेंसिटी क्या होता है इसको समझेंगे, रिलेटिव डेंसिटी के एब्सोल्यूट डेंसिटी ये सब क्या होता है, ये सब चीजें देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे और हमारा चैप्टर हो जाएगा यहाँ पे खत्म, ठीक है। तो यार तो ये तो मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया कि हम लोग इस चैप्टर में क्या-क्या चीजें पढ़ने वाले हैं। बस ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, मुश्किल से कुछ मेन मेन टॉपिक, अ, मैं करूंगा, कोशिश करूंगा कम लेक्चर्स में इस चैप्टर को ख़त्म करने की, है ना यार। छोटे-छोटे पार्ट्स में मैं इसलिए बना रहा हूँ कि अभी आप एग्जाम आ नहीं रहा है ना, तो एग्जाम के लिए अभी टाइम है। तो मेरा फाउंडेशन कोर्स का मेन मतलब यही है यार कि आप जो भी चीज़ पढ़ो, जो भी टॉपिक पढ़ो, थोड़ा सा घुस के पढ़ो, ताकि यार फ्यूचर के लिए एक्सपेक्ट में आपका काम करे। तो यार चलो स्टार्ट करते हैं आज इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन। ओवरव्यू हमने कर लिया कि क्या-क्या चीज़ें पढ़ना है, अब हम चैप्टर का इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम ग्रेविटेशन फोर्स ऑफ अर्थ को जरा समझने की कोशिश करेंगे। भैया ये कौन सा नया चीज आ गया है ना, ये कौन सी बला है? कोई बला नहीं है यार, ये हमारे आसपास भटकता रहता है, अपन देख नहीं पाते हैं, बट आज से आप इसको भी देखने लग जाओगे।
So gravitation force of earth, ठीक है, क्या होता है? If you release a small stone without pushing it from a height, it accelerate towards the earth. ठीक है, नहीं समझ में आया? पेन, पहले तो पेन पेपर उठा लो, तब समझ में आएगा। सो लेटे हो गए और मोबाइल देख रहे होगे, ऐसे थोड़ी ना पढ़ाई होता है। बैठ जाओ, सामने रख लो मोबाइल, देन पेन पेपर ले लो। जो मैं नोट्स, इतना प्यारा सा नोट्स दे रहा हूँ, लिखते जाओ यार, है ना, लिखते जाओ। वैसे नोट्स वगैरह तो आप डाउनलोड कर सकते हो हमारी वेबसाइट से, बट इसमें और उसमें बहुत डिफरेंस है, ठीक है। चलिए, तो यार, अ, क्या कह रहा है कि आप खुद ही घर में बैठे हो ना, कुछ भी लो, आप तो ये काम तो कांड करते ही रहते हो, कुछ भी हाथ में लो, ये पेन को, नहीं नहीं भैया डिजिटल पेन है, खराब हो जाएगी। आप कोई भी ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंको और देखोगे वो ऑब्जेक्ट वापस नीचे ही आता है। ऐसा क्यों यार, ऐसा क्यों यार? अगर हम वही बॉल को अगर मैं स्ट्रेट फेंक फेंकूं तो वो चला गया तो फिर दोबारा आता ही नहीं है, फिर दौड़ने पड़ता है। क्रिकेट बॉल को एक बार मार दिया हमने तो फिर वो दोबारा हमारे पास नहीं आता है, वापस जाना पड़ता है यार उसको दौड़ के लेने, है ना। बट कोई चीज़ को अगर हम ऊपर फेंकें देन वो वापस मेरे पास आ जाता है, ऐसा क्यों यार? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस बॉल पे एक फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में कंटिन्यूअसली एक्ट होता रहता है, ठीक है, जिसे हम ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ कहते हैं। हमारे अर्थ के पास भी एक अपना मैग्नेटिक फील्ड, अपना इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, एक अपना ग्रेविटेशनल फोर्स है, ये चीज आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यार इसी के बारे में देखेंगे तो जब भी हम कोई ऑब्जेक्ट ऊपर की ओर फेंकते हैं तो जैसे ये आप देख सकते हो न्यूटन भैया, शुरुआत होता है, न्यूटन ने इस चीज़ का डिस्कवर किए थे। इन्होंने पेड़ के नीचे बैठे थे और पेड़ के ऊपर क्या था, एक, अ, अचानक से वो नीचे बैठ के कुछ सोच रहे थे, सदमे में थे बेचारे, है ना। अचानक से एक एप्पल नीचे की ओर गिरता है पेड़ से। अब उनके दिमाग में, उनके कान में किसी ने कुछ फूंक दिया और इनको दिमाग चलने लगा कि यार ये क्यों नीचे क्यों गिरा, ये एप्पल पेड़ से टूटा तो नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं गया। अब बस इन्होंने लगा दिया पूरा अपनी जिंदगी और ढूंढ दिए ग्रेविटेशनल फोर्स को, ठीक है। ऐसे यार आप भी कुछ चीजें करो एक्सपेरिमेंट, है ना। ओके, तो ये चीज ध्यान रखना, जब भी हम कोई ऑब्जेक्ट ऊपर फेंकते हैं वो वापस नीचे इसलिए आता है क्योंकि हमारा जो अर्थ है एक ग्रेविटेशनल फोर्स है उसके पास, जो कि उसको अट्रैक्ट करता रहता है नीचे की ओर, ठीक है। नाउ द स्टोन, अब देखो the stone is when accelerated towards earth means some force is acting on it. The force which pull the object towards the center of earth is known as gravitational force of earth. तो जरा इसको देखो ध्यान से कि जब हम कोई ऑब्जेक्ट को ऊपर की ओर फेंकते हैं, लाइक एक ऑब्जेक्ट था, मैंने उसको ऊपर की तरफ फेंक दिया, फेंक दिया और ये, ये यहाँ पहुंच गया, कुछ दूर तक तो ये गया, उसके बाद अगेन ये नीचे की तरफ एक्सेलरेट होने लगा, नीचे की तरफ एक्सेलरेट होने लगा, ठीक है। तो ये जो एक्सेलरेशन है, ये एक्सेलरेशन ऐसे ही कहीं से नहीं आ गया। बॉडी में वी नो डैट कि फोर्स लगेगा तभी एक्सेलरेशन होगा, क्योंकि सेकेंड लॉ क्या कहता है, force is equal to mass into acceleration.
Force is directly proportional to acceleration. अगर एक्सेलरेशन कहीं पे है तो भैया फोर्स भी होगा। तो ये जो ऑब्जेक्ट जिसको आपने ऊपर की ओर फेंका वो अगेन नीचे आने लगा, यानी उसमें कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन एक्ट हो रहा है, और एक्सेलरेशन एक्ट हो रहा है यानी 100% है इस पे कोई ना कोई फोर्स भी लग रहा होगा, वो भी यही सेम डायरेक्शन में। तो बाद में न्यूटन ने इसको स्टडी किया और नाम दिया that is gravitational force of earth. ये एक ग्रेविटेशनल फोर्स है, अर्थ द्वारा इस बॉडी पे लगाई जा रही है। क्लियर है? Now here stone also attract earth, it means every object in universe attract each other object. अच्छा, तो यहाँ पे क्या हुआ, जिस तरीके से हमारा अर्थ, जैसे मान लो ये हमारा एक अर्थ है और ये हमारा स्टोन है जिसको हमने ऊपर की तरफ फेंका है, दिस इज स्टोन, है ना, और ये आपका अर्थ है। जिस तरीके से आपने इस ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ फेंका है ना, तो ये फिर नीचे की तरफ आने लगा एक पर्टिकुलर एक्सेलरेशन से, कांस्टेंट एक्सेलरेशन से, यानी इस पे कोई फोर्स लग रहा है। तो उसी तरीके से ये अर्थ भी तो इससे दूर है ना, अगर ये इसकी तरफ आ रहा है तो अर्थ भी तो इसकी तरफ जा रहा होगा ना, क्योंकि ये आपने इसको फेंका है तो ये एक्सेलरेट हुआ, तो जाहिर सी बात है इस पे कुछ फोर्स लग रहा है नीचे की ओर। तो भाई according to third law of motion every action there is equal and opposite reaction. तो भाई इधर की तरफ एक्शन हो रहा है अर्थ की तरफ, तो अर्थ के से भी ऊपर की तरफ तो एक एक्शन होगा, रिएक्शन होगा। तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है, शुरू शुरू में न्यूटन भैया को लगा था कि यार इससे क्या हो रहा है कि स्टोन जो है वो भी अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है, अर्थ भी स्टोन को अट्रैक्ट कर रहा है। तो इन्हों-, इससे इन्होंने एक थ्योरम दे दिया कि it means every object in universe, universe में जितने भी ऑब्जेक्ट हैं वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होते ही हैं। अब यहाँ पे बहुत लोग गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड को समझ लेंगे, सही बात है यार, अगर आप, अम, जेंडर हो, मतलब सॉरी मेल हो तो फीमेल में अट्रैक्ट होगे, फीमेल हो तो मेल से अट्रैक्ट होगे। तो क्या पता न्यूटन के माइंड में यही चीज़ चल रहा हो, तो इससे इन्होंने ये चीज़ लाइन बोल दिया था। बट यार यहाँ पे एक कंडीशन है, क्या ये चीज़ पॉसिबल है? तो जब अर्थ अट्रैक्ट हो रहा है, स्टोन जिस तरीके से अर्थ को, अर्थ ने स्टोन को अट्रैक्ट किया, उसी तरीके से स्टोन भी अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा होगा, बट अर्थ तो मूव होता हुआ हमको नहीं दिखता है, स्टोन मूव होता हुआ तो हमको दिखता है, है ना, बट अर्थ तो मूव होता हुआ हमको नहीं दिखता है। भाई ये क्या लॉजिक है? तो भैया यहाँ पे न्यूटन बड़ा परेशान हुए कि यार ठीक है स्टोन हमने फेंका तो वो तो दिख रहा है मुझे नीचे आते हुए, क्योंकि अर्थ से उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, तो यार अर्थ भी तो उसकी तरफ जाना चाहिए ना, ऐसा क्यों नहीं हो रहा? फिर न्यूटन ने शुरू शुरू में एक कंक्लूजन दे दिया था। वो कंक्लूजन क्या दे दिया था कि जिस तरीके से हमारा, हमें पता ना कि हमारा अर्थ कंटिन्यूअस घूमता रहता है, बट हमें तो लगता नहीं है कि अर्थ घूम रहा है, बस हम दिन और रात के हिसाब से समझ जाते हैं कि अच्छा अभी दिन है, अभी रात हुआ है, अच्छा मेरा अर्थ अभी एक रोटेशन ले लिया है, दिन और रात के हिसाब से हम पहचान पाते हैं। हमें तो फील नहीं होता है कि अर्थ रोटेट हो रहा है। तो हो सकता है इसी वजह से अर्थ कुछ ना कुछ पॉइंट में कुछ थोड़ा मूव हो रहा होगा, बट हमें नहीं दिख रहा है। शुरू में कंक्लूजन ये आया था, बट आगे चल के इस चीज़ को और भी अच्छी तरीके से न्यूटन ने एक्सप्लेन किया, जो कि अपन इस वीडियो में देखेंगे।
नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो देखो थोड़ा सा आप लोग सर्कुलर मोशन को पढ़ समझो। तो हम पहले सर्कुलर मोशन को समझते हैं। तो देखो ये एक बंदा है खड़ा है, इसने एक थ्रेड लिया है। ये क्या है? एक थ्रेड है, ठीक है, इस रस्सी है, यहाँ पे एक पत्थर लगा हुआ है और इसको क्या कर रहा है, इस तरीके से ये रोटेट कर रहा है, रोटेट कर रहा है इस तरीके से। तो ये जो स्टोन है, ये जो स्टोन है बड़ी आसानी से एक सर्कुलर पाथ में रोटेट हो रहा है। हम अभी क्या पढ़ने जा रहे हैं, हम एक टॉपिक पढ़े कवर करने वाले हैं, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, है ना। स्टार्ट करेंगे अब मोशन से। मोशन क्या होता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट एक रेफरेंस पॉइंट से कम या आ, उसके पास या उससे दूर जा रही है या फिर एक पाथ ट्रेवल कर रही है, तो यानी ऑब्जेक्ट मोशन में है। सर्कुलर की बात करेंगे तो अगर कोई ऑब्जेक्ट एक सर्कुलर पाथ, सर्कुलर फिगर में अगर वो चल रहा है, देन ऐसे को अपन सर्कुलर मोशन कहेंगे। और यूनिफॉर्म यानी कांस्टेंट स्पीड से, अगर आपकी बॉडी एक कांस्टेंट स्पीड से रोटेट कर रही है और सर्कुलर पाथ में रोटेट कर रही है, देन ऐसे मोशन को अपन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कहते हैं। क्लियर? अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट जानने वाली चीज है कि सर चलो ठीक है, बट स्पीड तो कांस्टेंट हो गया सर, क्या वेलोसिटी जो है वो भी कांस्टेंट हो जाएगा क्या? क्या सर वेलोसिटी कांस्टेंट होगा क्या? तो मैं बोलूंगा velocity is not constant. Yes, speed will be constant in circular motion, but velocity will be never constant. क्यों सर ऐसा क्यों? थोड़ा सा समझो, धैर्य रखो, अभी समझा रहा हूं। तो यार पहले तो आप क्लियर करो कि आपको स्पीड और वेलोसिटी में अंतर पता है कि नहीं पता। नहीं पता है तो भैया प्रीवियस जाओ, मोशन चैप्टर पढ़ो, समझ में आ जाएगा, है ना। चलो थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन अपन देकर यहाँ पे करेंगे। तो देखो यार यहाँ पे थोड़ा समझाते हैं। पहले बताओ मुझे स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है। स्पीड को आप क्या लिखते हो? डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये बोलते हो स्पीड को। स्पीड जो है वो स्केलर क्वांटिटी का होता है, स्केलर क्वांटिटी का होता है। स्केलर क्वांटिटी सर क्या होता है, भूल गए हो तो रिवीजन भी कराते चल रहा हूं साथ में। स्केलर क्वांटिटी क्या होता है यार, जिसके पास सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड हो, जिसके पास सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड हो। मैग्नीट्यूड यानी जैसे एग्जांपल की तरफ ले लिया जाए, फोर्स के स्पीड के टर्म में मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, 5 मीटर पर सेकेंड। फोर्स के टर्म में मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, 5 न्यूटन, लाइक इस तरीके का एग्जाम्पल। बट वही हम वेलोसिटी की बात करें, वेलोसिटी की बात करें तो वेलोसिटी क्या होता है बच्चा लोग, displacement upon time, displacement upon time. There will, there will be a huge difference between distance and displacement, है ना। डिस्प्लेसमेंट यानी shortest distance between two point, like आपको इस यहां से आप ऐसे गए, है ना, आपको इस ए से बी तक जाना था, तो एक तो आपने जो सरकार ने रोड बना के दिया है तो आप उसकी हेल्प से गए भाई, लाइक दिस गवर्नमेंट ने जो रोड दिया है, तो दैट इज डिस्टेंस।
बट अगर आप पड़ोसी के छत पे कूदते हुए अगर चले गए, लाइक शॉर्टकट मार दिया आपने, तो that is the displacement. The shortest distance between two point is displacement, है ना। डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट क्लियर हो गया। उसी तरीके से स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम और वेलोसिटी जो होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। अब जो डिस्टेंस या स्पीड है वो स्केलर क्वांटिटी होता है जिसके पास सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। वही हम वेलोसिटी और, अ, की, अ, डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो डिस्प्लेसमेंट हैव डायरेक्शन। तो एग्जांपल वेलोसिटी का एग्जांपल देके समझाता हूँ। वेलोसिटी जो होता है हमारा, अ, पहले तो लिख देता हूँ वेक्टर क्वांटिटी। कैसा होता है भाई? वेक्टर क्वांटिटी का होता है। क्यों? क्योंकि इसके पास मैग्नीट्यूड के साथ साथ प्लस में डायरेक्शन भी होता है। लाइक फोर्स के टर्म में दिखाया जाए तो 5 newton magnitude, 5 newton in which direction? In east direction. That is the force, ठीक है। वेलोसिटी के टर्म में दिखाएँ तो 5 मीटर पर सेकेंड किस डायरेक्शन में भाई? 5 मीटर पर सेकेंड से बॉडी किस डायरेक्शन में जा रही है? बॉडी वेस्ट डायरेक्शन में जा रही है। तो यहाँ पे क्या है, आपके पास मैग्नीट्यूड है और साथ में साथ एक वेस्ट एक डायरेक्शन भी है। तो that is what, it is a velocity, ठीक है, because it is an vector quantity. तो उसी तरीके से मैंने क्या बोला कि जब कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन करती है, अब वो सर्कुलर मोशन हमारा अर्थ सन के, अ, को सर्कुलेटरी मूव कर रहा हो, या फिर हमारे सैटेलाइट्स जो हैं अर्थ को रिवॉल्व कर रहे हो, या हमारा जो सन है वो अर्थ को रिवॉल्व कर रहा है, या ये बंदा जो यहाँ पे खड़ा है जो मजे ले रहा है इसको घुमा घुमा के, है ना, ये that is all are uniform circular motion. अब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में मैंने क्या बताया आपको कि यार speed will be a constant. Speed क्या होता है, हर पॉइंट पे स्पीड कांस्टेंट होगा। इस पॉइंट की स्पीड देख लो वो भी सेम होगी, मतलब, अ, इस पॉइंट की स्पीड देख लो वो भी सेम होगी, है ना, इस पॉइंट की देख लो वो भी सेम होगी स्पीड, इस पॉइंट की स्पीड देख लो दैट इज ऑल्सो कांस्टेंट। तो हर पॉइंट की speed will be a constant. But हमें पता है, हमने क्या बताया, velocity depends on, velocity is a vector quantity, it means it have magnitude तो होगा ही। लाइक मान लीजिए स्पीड यहाँ पे कितना है, 5 मीटर पर सेकेंड, यहाँ भी होगा, यहाँ भी 5 मीटर पर सेकेंड होगा भाई, ये वो पत्थर, ये जो स्टोन है उसका यहाँ भी 5 मीटर पर सेकेंड होगा, यहाँ भी 5 मीटर, अ, आपका दैट इज व्हाट, यहाँ भी आपका 5 मीटर पर सेकेंड स्पीड होगा। बट जो वेलोसिटी होता है बच्चा लोग, वो वेक्टर क्वांटिटी होता है, इस मैग्नीट्यूड पे तो डिपेंड करता है, साथ में साथ डायरेक्शन भी। तो यहाँ पे देखोगे हर पॉइंट पे डायरेक्शन चेंज हो रहा है, तो वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। ये देखो, ये देखो हर पॉइंट पे डायरेक्शन चेंज हो रहा है, है ना। ये देखो ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, इधर देखो ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, इधर देखो ये इस डायरेक्शन पे जा रहा है, इधर देखो इस डायरेक्शन में जा रहा है। तो अगर आप पत्थर को इस तरीके से घुमाओ और अचानक से अगर आप छोड़ते हो तो वो एक पर्टिकुलर स्ट्रेट लाइन में मूव कर जाएगा, है ना। इस तरीके से एक स्ट्रेट लाइन में इस तरीके से ये मूव कर जाएगा। तो क्या समझ में आया इससे कि यार हर Speed will be a constant, that's okay, but velocity never constant. क्योंकि ये जो स्टोन है इसको सर्कुलर पाथ में, अपने आप को सर्कुलर पाथ में मेंटेन रखने के लिए इसको कंटिन्यूअस अपना डायरेक्शन को चेंज करते रहना होगा, कंटिन्यूअस अपने डायरेक्शन को इस तरीके से बदलते रहना होगा। अगर वो डायरेक्शन चेंज कर रहा है तो 100% भाई स्पीड भी कुछ, वेलोसिटी जो है वो भी कुछ ना कुछ चेंज हो रही होगी, ठीक है। So velocity will never constant, velocity is not constant, ठीक है। Same to same in that case acceleration is also not constant. क्यों? क्योंकि acceleration is equal to what? Velocity upon time. तो acceleration is also not constant, ठीक है। Then again force will be a constant, force is equal to mass into acceleration. If acceleration is not constant then how force will be your constant? It will some changes. Clear है? तो यार ये देखो, अब ये ऑब्जेक्ट को अगर सर्कुलर पाथ पे रोटेट करते रहना है तो इसको, इस पे एक फोर्स लग रहा होगा जो हम लगा रहे हैं इस रोप की द्वारा, जिसे अपन टेंशन कहते हैं, ठीक है। तो मैंने इस रोप को पकड़ रखा है, मैंने इस रोप को पकड़ रखा है, तभी ये बॉडी एक सर्कुलर पाथ में रोटेट, उसके बाद मैं एक, अ, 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 स्टोन को पकड़ रखा है और उसको रोटेट कर रहा हूँ, फोर्स लगा रहा हूँ, तो रोटेट हो रहा है। रीजन वाट? क्योंकि मैं स्ट्रिंग से, ये जो रोप है इससे एक अंदर की तरफ एक टेंशन क्रिएट कर रहा हूँ, टेंशन क्रिएट कर रहा हूँ। स्ट्रिंग्स वगैरह में टेंशन क्रिएट होता है, तो ये टेंशन की वजह से जो पत्थर है वो अपने ही पाथ पे, ये दूर, हम ये जैसे सर्कुलर पाथ है, यानी यहाँ का रेडियस की बात कर लें, यहाँ रेडियस, यहाँ का रेडियस, ये रेडियस, और ये हर जगह रेडियस सेम है, यानी हम एक सेम रेडियस होने का मेन रीजन है कि हम जो टेंशन लगा रहे हैं वो हर पॉइंट पे हम स्ट्रिंग पे टेंशन लग रहा है, और वो, वो भी इसकी वैल्यू भी लगभग सेम है, है ना, ठीक है। तो यही जो टेंशन है अंदर की तरफ लग रहा है, अंदर की तरफ लगने वाला जो टेंशन है, एक्चुअली इसे हम सेंट, सेंटी, सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं, इसे ही अपन सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं, ठीक है। एक होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, एक होता है सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंटर से बाहर लगने वाली फोर्स को, ठीक है, हम सेंट्रीफ्यूगल कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं, ठीक है। और सेंटर की ओर लगने वाले फोर्स को, ठीक है, हम सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं, ध्यान रखना। तो ये मैं क्यों समझा रहा हूं आपको ग्रेविटेशन चैप्टर में, तो हमारा जो सन है, है ना, ये एग्जाम्पल दे रहा हूं, इससे आपको बहुत चीजें क्लियर होंगी। हमारा अर्थ है, हमारा मान लीजिए ये हमारा अर्थ है, हम ये जो सन है हमारे, हम क्या कर रहे हैं, ये सन हमारे अर्थ के आसपास रोटेट हो रहा है ना, तो क्यों ये सन रोटेट हो रहा है अर्थ की, चला क्यों नहीं जा रहा है हमसे दूर? इसलिए नहीं जा रहा कि हमारा अर्थ इसके ऊपर, हमारे अर्थ से कुछ ना कुछ भैया इस पे एक फोर्स लग रहा है, वो भी अंदर की ओर कुछ ना कुछ तो टेंशन लग रहा है, कुछ ना कुछ तो सेंट्रीपिटल फोर्स इस सन पे लग रहा है, तभी ये सन हमारे अर्थ के आसपास सर्कुलर पाथ में रोटेट कर रहा है।
छोड़ के नहीं जा रहा है। अगर फोर्स नहीं लगता तो भैया ये सन कहीं और होता, है ना, दूसरे का सन हमारे पास आ गया होता, या फिर हमारा जो अर्थ है सन के, हमारा ये सन है, सन के आसपास हमारा अर्थ रोटेट कर रहा है सर्कुलर पाथ में। क्यों भाई? क्योंकि सन भी अर्थ पे एक इंटरनल सेंट्रीपिटल फोर्स लगा रहा है, नहीं तो पता चलता हमारा अर्थ जो आज मिल्की वे गैलेक्सी में है कल किसी दूसरे ड्वार्फ गैलेक्सी में पहुंच जाएगा, तो परसों पता नहीं कौन से कौन से गैलेक्सी में पहुंच जाएगा। तो हमारा जो सन है वो उसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो अर्थ को पकड़ के रखा हुआ है, जिसकी वजह से सर्कुलर में अर्थ रोटेट हो रहा है। उसी तरीके से हमारा जो अर्थ है अपने सन को पकड़ के रखा हुआ है, एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगाया हुआ है। हमारे जो सैटेलाइट्स घूम रहे हैं उस पर एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगा रखा है। तो ये सब चीज़ देखने के बाद न्यूटन भैया को एक चीज़ समझ में आया कि यार कुछ ना कुछ फोर्सेस तो लग रहे हैं। इसको ही इन्होंने आगे चल के नाम दिया था ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। ग्रेवि-, हर सबका लाइक सन का भी कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स है जिसकी वजह से अर्थ रोटेट कर रहा है सन को, ठीक है। अ, मून रोटेट कर रहा है हमारे अर्थ को बिकॉज मून पे कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है हमारे अर्थ के द्वारा, ठीक है। उस सेंट्रीपिटल फोर्स को चेंज करके ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ या ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ सन या ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ मून इस तरीके से र-, बताया गया है, ठीक है। आई होप ये चीज बड़ी अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा, है ना। तो याद रखना इस जो फोर्स लग रहा है अंदर की ओर, the force that causes this acceleration and keeps the body moving along a circular path is acting towards the centre. Centre की ओर लग रहा है, सेंटर की तरफ लगने वाले फोर्स को हम क्या कहते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक है। The motion of moon around the earth is due to centripetal force, ठीक है। The centripetal force is provided by the force of attraction of earth. ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है कहां से आ रहा है, ये अर्थ से आ रहा है। If there were no such force then the moon would be, uh, pursue a uniform straight line motion. फिर अगर, अगर ना होता सर्कुलर मोशन तो हमारा जो मून है भैया वो चुपचाप सीधे पता चला किसी और दूसरे प्लेनेट के पास चला गया या फिर किसी और गैलेक्सी में चला जाता, है ना। तो हमारे अर्थ से एक फोर्स लग रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स उस मून पे, तभी वो मून एक सर्कुलर पाथ में रोटेट हो रहा है, और that centripetal force is known as gravitational force of earth, ठीक है। अब आगे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, आगे कह रहा है कि स-, जो अभी न्यूटन ने जो बात कही थी, एक्सटेंडेड द सेम आर्ग्यूमेंट को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, for why the earth does not move towards the moon. जब न्यूटन ने कहा है कि दुनिया में जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, है ना, तो जिस तरीके से हमने पत्थर या एप्पल को ऊपर की तरफ फेंका, जो वो, जब वो नीचे आ रहा है बिकॉज अर्थ उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहा है तो वो नीचे की तरफ मूव हो रहा है, उसी तरीके से हमारा अर्थ भी तो उस एप्पल की तरफ मूव कर रहा होगा, है ना। तो हमें दिखता क्यों नहीं है ऐसा? तो देखो ध्यान से, Now if our solar system, in our solar system all planets go around the sun, clear है? By arguing the same way we can say that there exist a force between sun and planets. Of course लगा हुआ है सन और प्लैनेट के बीच में फोर्स, तभी तो बाकी जो प्लैनेट्स है सन को रिवॉल्व कर रहे हैं, वरना छोड़ के किसी दूसरे गैलेक्सी में नहीं चले गए होते। Now from the above fact Newton conclude that not only does the earth attract an apple and the moon, but all the object in universe attract each other. इसी चीज को देखते हुए न्यूटन ने ये बात कही थी। Now this force of attraction between object is called gravitational force. चलो ये तो ठीक है, कहाँ से इन्होंने ये शब्द लाया था वो मैंने बता दिया। बट एक क्वेश्चन माइंड में है, does the apple attract the earth? जिस तरीके से अर्थ जो है वो अगर एप्पल को अट्रैक्ट कर रहा है तो क्या वो एप्पल अर्थ को भी अट्रैक्ट कर रहा होगा? इफ सो, अगर कर रहा है तो we do not see the earth moving towards an apple, why? फिर अगर हमें दिख नहीं रहा है कि अर्थ एप्पल की तरफ मूव हो रहा है, इसका मतलब जो न्यूटन ने ये जो बात कही थी वो गलत हो जाएगा? नहीं होगा। न्यूटन ने इसको प्रूव करके बताया कि यस अट्रैक्ट होता है, बट अर्थ मून की तरफ या अर्थ हमारा एप्पल की तरफ क्यों अट्रैक्ट नहीं हो रहा है, हमें मूव करता हुआ क्यों नहीं दिख रहा है, ये एक बहुत बड़ा उन्होंने एक, आ, सामने रखा था, जिसके बाद से फिजिक्स का एक पूरा सिस्टम ही बदल गया, है ना। तो देखो अकॉर्डिंग टू उन्होंने थर्ड लॉ का एक अपने ही थर्ड, अ, लॉ का मोशन का जो था हेल्प लिया। तो according to the third law of motion the apple does attract the earth because the reaction force of apple is low, but according to the second law of motion for a given force acceleration is universally proportional to the mass of an object. ठीक है, तो क्या हुआ, जिस तरीके से न्यूटन थर्ड लॉ क्या कहता है, every action there is equal and opposite reaction. अगर आपने कुछ एक्शन किया है, है ना, तो यार उसका रिएक्शन आपको जरूर मिलेगा, उसका रिएक्शन जरूर मिलेगा और वो भी सेम अमाउंट का, ठीक है। But according to second law force is equal to mass into acceleration होता है, ये चीज तो पता है। नाउ मास को इधर ट्रांसफर कर दे तो force, force upon mass is equal to हो जाएगा एक्सेलरेशन। तो यहां से क्या समझ में आया इस इक्वेशन से कि one upon mass is inversely proportional to, मतलब एक्सेलरेशन जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मास के। इससे क्या समझ में आया भाई इस लाइन से? इससे ये कोई चीज जब इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ये प्रोपोर्शन का साइन है, इट मींस अगर मास ज्यादा होगा देन एक्सेलरेशन कम होगा, ठीक है। अगर एक्सेलरेशन ज्यादा होगा देन मास कम होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शन का यही मतलब होता है बच्चा लोग, ठीक है। Now the mass of an apple is negligible small compare to the earth, so we do not see the earth moving towards the apple. अब देखो भाई यार, एप्पल के खम पे बोल रहे हो भाई इतना छोटा एप्पल और अर्थ, एप्पल अर्थ की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, अर्थ क्यों एप्पल की तरफ नहीं हो? भाई यार एक बात सोचो तो, क्योंकि जो अर्थ का जो एप्पल एक्सेलरेट कर रहा है टुवर्ड्स द अर्थ, जिसकी वजह से फोर्स डेवलप हो रहा है, है ना, दैट इज ग्रेविटेशनल फोर्स। तो अगर अर्थ भी एक्सेलरेट कर रहा होगा तो उस पर भी कोई फोर्स लग रहा होगा, ये डिपेंड करता है, सब कुछ मास का खेल है, सब कुछ मास का खेल है, है ना। अब एप्पल का मास और अर्थ का मास, जमीन और आसमान का अंतर है। तो देखा जाए अर्थ के सामने एप्पल का जो मास है वो बहुत कम है और क्या कहते हैं जीरो है, है ही नहीं मास एप्पल का एज कंपेयर टू अर्थ के कंपेयर में। तो जब मास इतना ज़्यादा कम है, जब मतलब अर्थ का देखा जाए तो अर्थ का मास इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है, ज़्यादा है, तो उस पर एक्सेलरेशन बहुत कम होगा। तो कैसे दिखेगा आपको मूव होते हुए, है ना। अर्थ का मास इतना ज़्यादा, एप्पल का मास इतना कम, तो जिसका मास कम है उस पर ज़्यादा एक्सेलरेशन लग रहा होगा, इसीलिए एप्पल अर्थ की तरफ आ रहा है, ना कि अर्थ एप्पल की तरफ जा रहा है। जा रहा है लेकिन बहुत माइन्यूट, क्योंकि मास तो है, मास है तो अट्रैक्ट होगा, जाहिर सी बात है। जा रहा है बहुत minute as compare to apple का जो मूवमेंट है as compare to earth negligible, एकदम बहुत कम, ठीक है। बट हो तो रहा है, माइक्रो लेवल पे देखोगे तो हो तो रहा है, ठीक है, मूव तो हो तो रहा है, ठीक है, क्योंकि मास है तो अट्रैक्शन होगा, फोर्स लगेगा ही हंड्रेड परसेंट। तो यार यही कॉन्सेप्ट है इस चैप्टर का। मैंने बहुत डीप में आपको बहुत अच्छी तरीके से ग्रेविटेशन की स्टार्टिंग वाली चीजें बता दिया। यार अब नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे न्यूटन्स यूनिवर्सल लॉ, ठीक है। न्यूटन्स ने इसको और ज़्यादा स्टडी करके एक बड़ा मस्त सा फॉर्मूला प्रोवाइड किया। उस फॉर्मूले की हेल्प से आप किसी भी प्लेनेट का ग्रेविटेशनल फोर्स कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। आगे अपन फर्दर डिस्कस करेंगे आगे के लेक्चर्स में। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, इंटरेस्टिंग होगा, आपको ये चैप्टर पढ़ने में आई थिंक काफ़ी मजा आने वाला है। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.